प्रिये विद्यार्तियों, लोग परसासन की कक्षा में आपका स्वाकत है हम लोग ब्रिटिस संसद्य प्रणाली के बारे में पढ़ रहे थे इसके तहट हम लोगोंने ब्रिटिस संसद्य प्रणाली की विशेश्ताओं और उसके लगों या गुणों के बारे में पढ़ लिया है आज हम बिटिस संसद्य प्रणाली के दोस या हानिया क्या हो सकती है उसके बारे में देखेंगे बिटिस संसद्य प्रणाली के दोस या हानिया जो हैं उनको आज हम निमनांकित बिंदों के माधियम से अध्यन करने का प्रयास करेंगे पहली जो दोस यहानी है वो है सक्ति प्रतक करन के सिधान्त के विरुद्ध क्या मतलब है इस बात का? कि सक्ति जो है वो मनुश्य को निरंकुस मनाती है अता सक्तियों का विकेंदरी करण या वीभाजन होना स्रेश्ट है अच्छा है मौन्टेश्की उन्हें क्या है सक्ति पृतन्तरता को सुनेशित करने के करम में यह प्रतिबातित किया था परम्तु संसदिय लोग तंतर में विधाईका, कारेपालिका, नियाईपालिका जो है वो पूर्ण तैपरत्थक होने के बजाए एक ही स्थान पर क्या है केंद्रित दिखाई जेती है कारेपालिका स्वेम विधाईका का ही एक अंगोती है अर्थात विदाई का सही कारेपालिका का निर्मान होता है ऐसी स्थिती में क्या है निरंकुस्ता भी हो सकती है ब्रिटेन में संसद की सर्वचता माने चकती है किम्तु संसद की सकतियां भी मंत्री मंडल में केंद्रित हो चकी है बृटेन की लॉड शभा जो उंच्छ सदन है। जैसे हमारे सफ्रेश हैं। बृटेन में लॉड शभा ही सरवच न्याइले हैं। प्रसन उठता है कि जब नाइक-बनडावलोकन की शक्ति सुनने हो तथा शासन की सक्तियां सारी सक्तियां एक स्थान पर केंद्रित हो तो शासन का सुरूप कैसा होगा यह देपी ब्रिटेन में कई दसकों से इस समद्ध में बड़ा विवाद भी कोई सामने नहीं आया तथा पी यह एक अवकुन है जो केवल अंग्रेजों की समझ बूस तता थे वरिक्ता से क्या है दुवादद तो यह क्या है संसेदा प्रणाली में जहां एक और योग्य वे अनुभवी मंत्रियों की मंत्री मंडल में सदस्यता की संभावना रहती है वहीं दूसरी ओर दलिय शासन के कारण धूर्त चालाक तता अवसरवादी राजनेता भी सरकार में आजाते है विशत रूप से राजनेतिक माननेताओं पर अधारी ते इस शासन व्यवस्ता में राजनेतिक संकेर्णताई स्पष्ट हो जाती है या स्पष्ट रूप से सामने आजाती है जो सत्ता धारी दल या दलों दोरा लूट के माल को बांटने की जो परंपरा है उसका क्या है निर्वेहन करती है बारत में एक दरजन से भी अधिक राजनेतिक दलों की गटबंदन सरकारों के समय लोग तंत्र महज एक तमासा बन गया है क्योंकि जिनके विरुद चुनाव लड़ा जाता है सत्ता में उन्नी के आतों से क्या है मिलाना पड़ता आत बृटेन में यह द्वी दली राजनेति ए फिर भी दली राजनेति के स्वस्ट प्रभाव क्या है दिखाई देते हैं बहुदा विपक्सी दल सास के कारों में एर उचे भी प्रकट करते रहते हैं तो इस प्रकार से क्या है दलगत जो सासन है वह एक इसकी कमी है तीसरी जो इसकी कमी है या आनी है वो है वेवस्थापिका की सक्तियों का पतन संसद्य लोगत अंत्र की यह एक गंभीर समस्या है क्योंकि जन भावनाओं का समुहिक प्रतिनित्यों करने वाली संस्था अर्थात व्यवस्था प्रका की सक्तियों का तुलनात्मक रूप से क्या है बहुत जादा ख्रास हुआ है सन 1825 में लाड ब्राइस ने एक पस्तक लिखी थी उसका नाम था मॉडरन डेमोक्रेसी उसमें उन्होंने क्या है यह सवाल उठाया कि क्या विधाईकाओं का क्या पतन हो रहा है भारत और बिटेन के अनभावने इस तत्य को परमानित कर दिया है कि कारेपालिका की बढ़ती हो तो विपक्षी दिलों सहीत संपूर्ण विधायका की स्थिति कारेपालिका के सामने मुख दर्सक जैसी हो जाती है ब्रिटेन में मंत्री मंडल की भूमी का एका अधिकार प्राप्त संस्ता जैसी दिखाई देने लगती है तो इस प्रकार से क्या है पूर्ण वहुमत की स प्रबल करन विपक्ष के प्रबल होने पर ही होता है विपक्ष प्रबल नहीं होगा तो व्यवस्ता पिका की सकतियां भी न्यून या गौन हो जाएगी अगला दोस यहानी है वो है राष्टिय हितों की अवहेलना संसदी विवस्ता का एक दोस यह भी है कि इसमें राजनातिक दलों की मानसिक्ता हमेशा दल्य नीतियों को आगे बढ़ाने तथा उनके हितों के संवर्दन में सहायक वाद विवाद करने की रहती है फिर चाहे राष्टिय महत्व को तिलांजली है क्यों न देनी पड़े लॉर्ड ब्राइस के अनुसार इस प्रिणाली में दल्य वावना बढ़ती है और हमेशा तिवर बनी रहती है जादा तर देखा जाता है कि सरकार की गलत निती का सतापक्स के सदस्य है सतापक्स के सदस्य है इसलिए विरोध नहीं कर पाते हैं कि वे दल्य अनुसासन से क्या है जुड़े रहते हैं भारत में निरक्षरता का मामला हो गरीबी जन संक्या का अधिक या अर्थात बढ़ती जन संक्या सोशन, बिरोजगारी तथा ब्रष्टाचार जैसी राष्टिय जुरन समस्याइं जो हैं उनके समाधान के लिए कारगर निती अभी तक इसलिए नहीं बन पाई है या सफल नहीं हो पाई है क्योंकि कोई दल दूसरे दल की सफलता का स्रे देना नहीं चाहता तो इस प्रकार से क्या है राष्टिय हितों की अवेलना भी इसमें देखी जाती है अगला जो दोस है वो है निर्बल तथा ऐस्थिर सासन संसद्य प्रणाली में वास्त्य कारेपाली का के पास क्या है बहुमत तथा सदन का विश्वास होना जरूरी है नहीं तो क्या है सरकार का पतन क्या है सुनिश्चित है तरसंग को विदाई का या किसे भी दल को सपस्ट बहुमत ने मिले उस इस्तिति में संसद्य प्रणाली का ये जो दोस है वो बड़ा ही उजागरुप है भारत में पिछले कई दस्कों से क्या गठबंदन सरकारों का दोर रहा संसद्य प्रणाली की कमियां बड़ी विचित्र है ये एक दल अधिक बहुमत में आता है तो बहुमत के आसपास रहता है तो कुछ सदस्य द्वारा दल छोड़ने की आसंका बनी रहती है और ये किसी भी दल को बहुमत नहीं मिलता तो राजनेतिक आस्तिरता हो जाती है इस परकार से मंत्री मंडल दौरा विदाईका को भंक करने की अनुसंसा वहातियार है जो विदाईका को सदेव क्या है भयाक्रामत या डरा हुआ बनाई रraul़ती है तो स्पष्ट भहुमत नय होने की स्थिति में क्या है निर्बल वा एस्तिर सासन यह भी एक क्या है ब्रिटिश संसेद्य प्रणाली का दोस है अगला है आपात काल में अनुप्युक्ता संसेद्य सासन प्रणाली की जो कारे पदती है वो है विदाईका के साथ समन्वे करने और समुचित वाद विवाद के पश्चात निर्णे लेने से समन्दिते है समन्ने दिनों में क्या होता है कि यह सासन प्रणाली उचित लगती है परंतो संकट के समय इसके दोस बड़े क्या है घहरे लगने लगते है उस दुरान ही पाकिस्तान के साथ हुए कारकल संगर्ष के समय यह कमी उभर कर सामने आई चूंकि लोकसभा भंग थी अतर राज्यसभा का सत्र बुलाने के लिए विपक्षी दलों ने मांगर की जो सरकार में स्विकार नहीं की क्योंकि युद्ध जैसे इस्तिती में राजनेतिक संकिर्णताई चुप नहीं पाती इसी के साथ प्रसनी है विए उठा कि पराजित सरकार जिसे काम चलाओ सरकार कह दिया जाता है किस सिमा तक नितिकतन ने ले सकती है इस समद्ध में गिलकराष्ट का कतन है कि जो विचार विमर सांती काल में संसद्य सासन विष्था का गुण होता है वही संकट काल में उसका सबसे बड़ा दोस बन जाता है तो अर्थात आबाद काल एमर्जेंसी की स्तिती में संसद्य विष्था बड़ी ही दुखदाई कभी-कभी हो जाती है इसके प्रशात है अंतिम वो है नोकर साही का दबड़ा संसद्य लोक तंत्र की इस सासन विष्था में वास्त्य कारेपारलिका के अधीन स्थाई एवं प्रशासने कारेपारलिका करेगरती नोकर साई के समस्त अवगुणों से भरपूर, प्रशासने कार्यपाओका की मुख्या का मुख्या कारय," मंतरियों को परामर्ष देना, नीती और कानून जो है उनका क्या है किरियान्-वेन करना है किन्तु ऐस्तिर सरकारों के समय नोकर साही क्या है? निरंकुस बन जाती है इसी प्रकार परतिबदता के अभाव में या छद मत टस्ता के चलते नोकर साही राजनितिक कारे पालिका को संपूर्ण सायोग परदान नहीं करती है लोग सेवाव में अधिकारियों का इस्थाई चायन तता समयधानिक शुरुक्षा इसके कारे करण को उससे प्रभावित करती है राजनितिक्य मंतरी गर्ण प्राई राजनितिक कारे कलापों एवो मुनियमों से क्या है अन्भिक्य होते हैं तता राजनेतिक करेकर्मों में ज़्यादा वैस्त रहते हैं जिस ऐसी स्थिति में क्या नोकर साई या नेक वार क्या उसका लाब भी उठा लेती है इस प्रकार हम लोगों ने ये इसके दोस्त पढ़े इस सम्मंद में सेजवी कहते हैं संसदिय शासन के गुणों को घंबेर त्रूटियों के दवरा खरीद ना पड़ सकता है संसदिय लोकतंत्र आत्मक शासन प्रणाली को सफल बनाने के लिए जरूरी है कि राजनेतिक दलों में क्या है मैच्यॉर्टी हो विधाईका में पूर्ण बहुमत हो विपक्ष सकारात्मक भूमे का निवाई संसदिय मुल्यों में क्या है आस्था होने चाहिए बार बार विधाईका भंग नहीं होने चाहिए संसद का सदन का जो अधेक्स है वो निश्वक्षता भी दिखाए राष्टर के सामाजिक आर्थिक स्थिति सुद्रड हो तर्था व्यक्ति पूजा के स्थान पर समोहिक्ता को बल दिया जाए तो ये कुछ ऐसे बिंदु है जिनके माद्यम से क्या है संसदात मगलोग तंतर व्यवस्ता को क्या है सफल बनाया जा सकता है तो आज हम लोगोंने क्या है बिटिस अंसदी प्रणाली को कंप्लीट कर लिया है इसके बस साथ हम लोग जो बिटिस प्रसासनिक व्यवस्ता है उसकी क्या है कुछ विशिस्ताओं के बारे में पाद में पढ़ेने